नमस्कार दोस्तों WBPHARMACY YouTube channel में आप सभी का फिर से स्वागत है। जैसे कि आप सभी को पता ही है कि डिप्लोमा इन Pharmacy रिगार्डिंग जितने भी सारे असाइनमेंट्स के वीडियोस हैं, वो सभी वीडियोस हमारे यूट्यूब चैनल WBPHARMACY में मिल जाते हैं। दोस्तों, अब अगर पहली बार हमारे चैनल विजिट कर रहे हैं या फिर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। दोस्तों, आज का जो वीडियो टॉपिक है ये diploma in pharmacy second year students के लिए है, जो Pharmacy council of India का न्यू सिलेबस के लिए पढ़ रहे हैं। वीडियो का टॉपिक जो है वो subject community and pharmacy management का है। टॉपिक का नाम है preparation of window shelf display materials for the model community pharmacy. यहाँ पे दोस्तों कंटेंट्स में रखा गया है introduction, scope of community pharmacy, role of community pharmacist, over the counter medication, health promotion, drug selection, patient counselling and evaluating, conclusion and reference. दोस्तों हर एक पॉइंट को बारी बारी में समझाया गया है, पूरा का पूरा वीडियो ध्यान से देखिए, समझने की कोशिश कीजिए कि आखिर ये विंडो और सेल्फ डिस्प्ले जो है मटेरियल ये क्या है और Community Pharmacy से के साथ इसका रिलेशन क्या है। तो पहले आपको क्या करना पड़ेगा, जो असाइनमेंट का टॉपिक है हेडलाइन बनाइए। हेडलाइन जो है Preparation of Window और shelf display materials for the model community pharmacy, मतलब कि model Community Pharmacy में जो है इसका आपको बताना होगा हर एक इंसान को, पेशेंट्स को, आ, पीपल को लोकल एरिया में जो Pharmacy है, Pharmacy के साथ जो फार्मासिस्ट जुड़े हुए हैं उन सभी के बारे में एक, आ, पोस्टर एडवर्टाइजमेंट के थ्रू। लेकिन दोस्तों आपको असाइनमेंट बनाए तो आपको लिख के समझाना पड़ेगा। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख ही पा रहे होंगे कि इंट्रोडक्शन पे हमने रखे हैं कि Community Pharmacy एक्चुअली है क्या, एक हेल्थ केयर फैसिलिटी है जो प्रोवाइड करते हैं Pharmacy सर्विसेज सभी पीपल को जो लोकल एरिया पे रह रहे हैं। Community Pharmacy में एक्चुअली होते क्या है, मेडिसिन को डिस्पेंस किया जाता है। एक रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट क्या करते हैं इसके बारे में हर एक, आ, पेशेंट को बताते हैं दवाई के बारे में, कैसे हेल्थ केयर किया जाता है, इन सभी के बारे में। तो दोस्तों हर एक पेज का आप स्क्रीनशॉट लेते रहिए और समझने की कोशिश कीजिए। उसके बाद दोस्तों नंबर टू पे आ गया स्कोप ऑफ Community Pharmacy, जहां पे आपको देखने को मिलेंगे नंबर ए पे drug information and their action, मतलब कि ड्रग इन्फॉर्मेशन और उसके बारे में जानकारी, कैसे काम करते हैं, ये बायोलॉजिकल एक्शन क्या होता है, फिजिकल एक्शन क्या होता है, pharmacological action, toxicology, route of administration, मतलब दवाई आप मुंह से लोगे, इंजेक्शन लगाना पड़ेगा या फिर यूज़ करना पड़ेगा लोकल एरिया, ये सब बताना है। उसके बाद ड्रग यूटिलाइजेशन आ गया कि ड्रग को आपको कैसे यूटिलाइज़ करना है, prescription दवाई कैसे यूटिलाइज़ करना है, ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन, हर एक ड्रग को कैसे Pharmacy पे लाया जाता है, उसके बाद बाहर पेशेंट को दिया जाता है, ड्रग सिलेक्शन, हर एक ड्रग को आप कैसे, आ, मेंटेन करोगे, डिस्पेंस करोगे, ये यहाँ पे बताया गया है। उसके बाद नंबर थ्री पे role of community pharmacist. Community pharmacist में आ, कम्युनिटी पे फार्मासिस्ट का रोल क्या है, काम क्या करते हैं। एक हो गया सेंट्रल, आ, फार्मासिस्ट रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, जहाँ पे सेंट्रली क्या होता है, हर एक ड्रग को है जो कैसे यूज़ किया जाता है सारा दिन में, यूनिट डोज फार्मूलेशन, उसके बाद इंट्रावेनस मिक्सचर, आईवी फ्लूइड्स हो गए, ये सब काम आते हैं। उसके बाद यहाँ पे प्रोवाइड करना, billing रखना, हर एक पेशेंट का इंफॉर्मेशन रखना, दवाई कैसे लिया जा रहा है, रिपोर्ट रखना, ये सभी बारे में। उसके बाद जनरल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आ गए हर एक फार्मासिस्ट का, वो दवाई कैसे डिस्पेंस करते हैं या फिर कंपाउंडिंग करते हैं। उसके बाद पेशेंट काउंसलिंग कैसे करते हैं, ड्रग इन्फॉर्मेशन कैसे प्रोवाइड करेंगे हर एक फिजिशियन को। उसके बाद हर एक डिजीज़ का सिम्टम्स क्या रहता है बच्चे में, प्रेग्नेंट वुमेन पे, चिल्ड्रन पे, सभी के बारे में यहाँ पे बताना होगा। उसके बाद डायरेक्ट पेशेंट एरिया जो है, यहाँ पे क्या करते हैं कि एक डिजीज़ के जो एक डिजीज़ के कारण जो आप दवाई ले रहे हो, एक ड्रग का साइड इफ़ेक्ट्स क्या होगा, एलर्जिक ड्रग रिएक्शन क्या हो सकते हैं, ड्रग इंटरेक्शन क्या हो सकते हैं, ये सभी आपको बताना होगा। उसके बाद पेशेंट काउंसलिंग एरिया है जहाँ पे आपको बताना होगा कि अगर खुद से दवाई ले रहे हो, सेल्फ एडमिनिस्ट्रेशन कर रहे हो इन द हॉस्पिटल, वो कैसे लेना चाहिए। उसके बाद कब डिस्चार्ज होगा, कब मेडिसिन को छोड़ना पड़ेगा, ये सब आपको बताना होगा। उसके बाद ओवर द काउंटर मेडिकेशन आ गया, जहाँ पे बिना prescription, बिना पर्ची के आप दवाई खरीद सकते हो या ले सकते हो, ये आपको यहाँ पे बताना होगा कि कैसे यहाँ पे Pharmacy जो है कैसे काम करता है, इसका रोल एक्चुअली क्या है। उसके बाद होल हेल्थ प्रमोशन पे कम्युनिटी फार्मासिस्ट जो है वो कैसे काम करते हैं, हर एक जगह पे वो लोग जाते हैं। उसके बाद हेल्थ को कैसे प्रमोट करना होगा, जैसे कोई डिजीज़ ना हो या फिर ड्यूरिंग प्रेगनेंसी उसके टाइम कोई दवाई या फिर अल्कोहल कंज्यूम ना कर ले, ये सब के बारे में बताना होगा। उसके बाद ड्रग सिलेक्शन आ गया, जहाँ पे आपको बताना होगा कि ये Community Pharmacy का रोल इतना महत्वपूर्ण है कि एक ड्रग एक पेशेंट के लिए कितना टाइम तक लेना जरूरी है, यहाँ आपको बताना होगा। उसके बाद नंबर सेवन पे पेशेंट काउंसलिंग एंड इवेल्युएटिंग हो गए कि एक फार्मासिस्ट जो है या फिर इतने सारे फार्मासिस्ट है सोसाइटी में, वो सभी के एक ही काम है कि पेशेंट को अच्छी तरह से समझाना कि ड्रग कैसे लेना चाहिए और ड्रग को कैसे यूज़ किया जाता है, ड्रग का यूज़ करने का टाइम कितना है, ड्रग का मैन्युफैक्चरिंग एक्सपायरी डेट कौन सा है, कब तक लेना ज़रूरी है, ये सभी। उसके बाद लास्टली आ गए कंक्लूशन। कंक्लूशन पे एक नॉर्मल सा आपको समरी बताना होगा कि ये Community Pharmacy में कितना ज़रूरतमंद चीज़ें हैं जो आम आदमी पेशेंट को बहुत ही जानना ज़रूरी है, यही आपको यहाँ पे बताना है दोस्तों। कंक्लूशन के बाद आपको रेफरेंस रखना होगा। रेफरेंस में आपको बताना है कि आप जो ये सारे असाइनमेंट्स बता बना रहे हो, इसका सोर्स एक्चुअली है क्या, ये आपको सभी चीज़ें जो है जैसे बुक से हो गए, वेबसाइट से हो गए, टीचर से हो गए, आपको यूट्यूब से मिल रहे, तो ये आप बता सकते हैं। तो धन्यवाद दोस्तों पूरा वीडियो देखने के लिए।